बहुत अरसा पहले की बात है, एक हजाम था। वो इतना बेवकूफ़ था कि कोई काम भी सही तौर नहीं कर सकता था। वो इतना बेवकूफ़ था कि अपने ग्राहकों के सर के बाल काटने की बजाय कान काट देता और दाढ़ी काटने की बजाय गर्दन। इसलिए लोगों ने आहिस्ता आहिस्ता इसकी दुकान पर आना ही बंद कर दिया। और एक दिन ऐसा आया कि इसके पास कुछ ना रहा सिवाय उस्तरे और बीवी के, और दोनों ही तेज़ थे। इसकी तेज़ मिजाज बीवी अमूमन इसे ताने ही दिया करती। जब इसने देखा कि घर में कुछ नहीं रहा तो इसने चिल्लाना बकना शुरू कर दिया, जुबान चलानी शुरू कर दी। लेकिन हजाम ने सब कुछ सब्र से बर्दाश्त किया और कहा, शोर गुल मचाने से क्या फ़ायदा, ये सब कुछ तुम मुझे पहले भी कहती रही हो, मैं तुमसे बिल्कुल मुत्तफिक हूँ। मैंने ना कभी काम किया, ना कर सकता हूँ और ना कभी करूँगा। बीवी ने कहा, फिर तुम्हें भीख मांगनी चाहिए, मैं फाके से नहीं मरूंगी। तुम badshah के पास जाओ और इससे कोई चीज़ मांग लाओ। जश्न मनाया जा रहा है, मुझे यकीन है badshah गरीबों में खैरात बांट रहा होगा। हजाम ने कहा, ठीक है। वो अपनी तेज़ मिजाज बीवी से कुछ डरता भी था, इसलिए सीधा badshah के महल पहुंचा और badshah के कोई चीज़ देने की दरख्वास्त की। badshah ने पूछा, कोई चीज़? क्या चीज़? अब तो हजाम बहुत ही सटपटाया, क्योंकि उसकी बीवी ने किसी चीज़ का नाम नहीं बताया था और हजाम इतना कोड़ मगज था कि खुद से कुछ भी नहीं सोच सकता था। लिहाजा इसने घबरा कर कहा, कोई चीज़ भी दे दीजिए। badshah ने पूछा, क्या ज़मीन का एक टुकड़ा लोगे? बेवकूफ़ हजाम ने सोचा कि शायद ज़मीन ही सबसे अच्छी चीज़ है, लिहाजा फ़ौरन ही ज़मीन लेने की हामी भर ली। badshah ने शहर से बाहर बेकार पड़ी ज़मीन देने का हुक्म दिया और हजाम मुतमिन होकर घर वापस आ गया। बीवी बड़ी बेसब्री से इसका इंतज़ार कर रही थी। देखकर फ़ौरन बोली, तुम क्या लाए हो? मुझे जल्दी से दो ताकि मैं खाने के लिए कुछ खरीद कर ला सकूं। अब इसकी बीवी इतना शोर मचाया होगा जब इसको ये मालूम हुआ होगा कि इसके खाविंद को ज़मीन का एक किता मिला है। हजाम ने गिड़गिड़ा कर कहा, लेकिन ज़मीन ज़मीन होती है, ये कहीं भाग नहीं सकती, हमारे पास कुछ ना कुछ तो रहेगा ना। बीवी ने गुस्से से कहा, तुम जैसा अहमक दुनिया में नहीं होगा। जब हम इस ज़मीन पर काश्त ही नहीं कर सकते तो इस ज़मीन का क्या फ़ायदा? हल और बैल कहाँ से लाएंगे? लेकिन इसकी बीवी बहुत चालाक थी, इसने सोचना शुरू कर दिया और जल्दी से इसने बेकार पड़ी ज़मीन को कारामद बनाने का मंसूबा बना लिया। इसने अपने शोहर को साथ लिया और बंजर ज़मीन पर पहुंच गई। इसने हजाम से कहा, बस मेरी नकल करते रहना। इसने मैदान में घूमना फिरना शुरू कर दिया और जगह जगह ज़मीन को बड़ी बेचैनी अंदाज में देखती रही और अगर कोई शख्स वहां से गुजरता फौरन वहाँ बैठ जाती और ये जाहिर करती कि कुछ भी ना कर रही हो। इत्तेफाक से वहाँ 7 choor झाड़ियों के पीछे छुपे बैठे थे और hajam और उसकी bivi की सारी हरकतें देख रहे थे। वो इस नुक्ते पर पहुँचे कि दाल में कुछ काला है, लिहाजा सूरज गुरूब होने से पहले एक चोर सूरत हाल मालूम करने के लिए आया। पहले तो hajam ki bivi ने राजदाराना तौर पर इधर उधर देखा, फिर बोली, मेरे दादा ने इस ज़मीन में 5 सोने की भरी देगें छुपा दी थीं। मैं वो जगह तलाश कर रही हूँ ताकि देगें खोद कर निकाल सकूं, मगर तुम ये बात किसी को मत बताना। चोर ने बड़े खलूस से ये बात किसी को ना बताने का वादा किया, मगर जैसे ही hajam और इसकी bivi घर गए, चोर ने खजाने के मुतल्लिक अपने साथियों को बताया और वो सब खजाना तलाश करने लग गए। वो तमाम रात ज़मीन खोदते रहे और इसको हमवार करते रहे, यहाँ तक कि खेत इसी तरह मालूम होने लगा जिस तरह 7 बार इसमें हल चलाया गया हो। इतनी मेहनत के बावजूद इस जगह सोना चांदी तो क्या फूटी कौड़ी ना मिली। तो वो चले गए। hajam ki bivi ने अपने मंसूबे के मुताबिक जब खेत को इतना उम्दा खुदा हुआ पाया तो वो दिल ही दिल में बहुत खुश हुई और एक गल्ला फरोश के पास गई और इससे चावल उधार मांगे, जो कि इसने खुशी खुशी दे दिए क्योंकि इसे 3 गुना ज़्यादा मिलने की उम्मीद थी। hajam ki bivi ने चावल की फसल उगाई जो कि उम्मीद से ज़्यादा अच्छी रही। इसने चावल बेचकर कर्ज उतारा और बाकी के अशरफियाँ खरीद ली। ये माजरा देखकर चोरों को बहुत गुस्सा आया और hajam के घर गए और बोले, इसमें हमें भी हिस्सा दो, तुम जानती हो इसको फसल के काबिल तो हमने ही बनाया था। hajam ki bivi बोली, मैंने तुम्हें बताया था कि ज़मीन के अंदर सोना मौजूद है, तुम उसे हासिल ना कर सके, लेकिन मैंने निकाल दिया, अब वो मेरे पास मौजूद है और मेरा है और तुम्हें कुछ नहीं मिल सकता। चोरों ने कहा, ठीक है, फिर तुम आज रात जरा संभल कर रहना। इस रोज एक चोर घर में छुप कर बैठ गया ताकि जब ये लोग सो जाएं तो वो अपने साथियों के लिए दरवाज़ा खोल सके। लेकिन hajam ki bivi चालाक थी, इसने इसे देख लिया और इसे मज़ा चखाने की तरकीब सोचने लगी। Hajam जो कि चोरों से ज़रा डरा हुआ था, इसलिए bivi से अशरफियों के बारे में मालूम करने लगा। Bivi बोली, मैंने दरवाजे के पास जो ताक है इसमें मिठाई के डब्बे के नीचे जो बर्तन है इसमें रख दी हैं। चोर ने जब ये सब सुना तो बहुत खुश हुआ। सब घर वाले जब सो गए तो वो चुपचाप उठा और बर्तन उठाकर घर से निकल गया। इसने अपने साथियों को कारनामा बड़े फख्र से सुनाया। hajam ki bivi ने कहा था कि ऊपर वाले बर्तन में मिठाई है और पहले वो इसे अपने साथियों में तकसीम करूंगा क्योंकि हमें भूख लग रही है, चलो मिठाई खाते हैं। चुनांचा इसने अंधेरे में जो चीज़ बांटी जिसे वो मिठाई समझ रहा था, लेकिन hajam की चालाक बीवी ने ऊपर वाले बर्तन में बकरी की मेंगनियाँ भर दी थीं, जो चोरों ने नादीदों की तरह मुंह में भर ली। चोरों को hajam ki bivi की इस हरकत पर बहुत गुस्सा आया। वो दूसरे दिन hajam ki bivi के पास गए और इससे अपना हिस्सा मांगा तो इसने इनका बहुत मजाक उड़ाया। चोरों ने कहा, अब तुम ज़रा संभल कर रहना, तुमने दूसरी दफ़ा हमें बेवकूफ़ बनाया है। अब दूसरा चोर इस घर में छुप गया, लेकिन hajam ki bivi ने इसे भी देख लिया। इस रात भी हजाम ने बीवी से पूछा कि तुमने अशरफियाँ कहाँ रखी हैं, यकीनन बिस्तर के नीचे तो नहीं रखी होंगी। वो बोली, नहीं, मैंने इन्हें बांध कर नीम के दरख्त पर लटका दिया है, क्योंकि इस मुतल्लिक तो कोई गुमान भी नहीं कर सकता। वहाँ अशरफियाँ हैं। छुपा हुआ चोर दिल ही दिल में बहुत खुश हुआ। जब दोनों मियाँ बीवी सो गए तो दबे पांव वहां से निकला और अपने साथियों को सारी बात बता दी। चोरों का सरदार बोला, यकीनन ये बात सही है। वो जब दरख्त के पास आए तो उन्होंने देखा कि वाकई ही नीम के दरख्त के ऊपर कोई चीज़ लटकी हुई है। इसने एक चोर को हुक्म दिया कि इस चीज़ को उतार कर लाया जाए। उन्होंने जो चीज़ देखी, हकीकत में वो भेड़ों का छत्ता था जिस पर भेड़ें मौजूद थीं। एक चोर दरख्त पर चढ़ा और जो ही इसके करीब गया, एक भेड़ उड़कर इस चोर को काट लिया। चोर ने फौरन अपना हाथ इस जगह मारा। नीचे वाले बोले, अरे तुम अशरफियां अपनी जेब में डाल रहे हो, तुम ये समझ रहे हो वहाँ अंधेरा है और हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा। इधर वो बेचारा जब भेड़ के काटे जगह पर हाथ मार रहा था तो वो समझ रहे थे कि अशरफियां अपनी जेब में डाल रहा है। चोर ने जवाब दिया, मेरा यकीन करो मैं ऐसा नहीं कर रहा, बल्कि मुझे कोई चीज़ काट रही है। इसी वक्त एक और भेड़ ने उसके सीने पर डंग मारा तो इसने वहां हाथ रखा। चोरों ने कहा, छी छी, हमने तुम्हें अशरफियां जेब में डालते देख लिया है, तुम रुक जाओ वरना हम तुम्हें इसकी सजा देंगे। उन्होंने दूसरा आदमी ऊपर भेजा, इस पर भी भेड़ों ने हमला कर दिया। इस बेचारे ने भी इधर उधर हाथ मारने शुरू कर दिए। नीचे वाले चिल्लाने लगे, शर्म करो। फिर एक के बाद एक तमाम चोरों ने बारी बारी माले गनीमत लूटने के लिए दरख्त पर चढ़ना शुरू कर दिया। फिर चोरों का सरदार भी ऊपर चढ़ गया। इसने तो भेड़ों का छत्ता ही अपने हाथ में ले लिया, मगर जब भेड़ों ने इन सब को काटना शुरू कर दिया तो इधर उधर हाथ मारने लगे। वो सब जिस शाख पर बैठे थे टूट गए और सब के सब छत्ते समेत जमीन पर गिर गए। इसके बाद हजाम और इसकी बीवी ने सुकून का सांस लिया, क्योंकि सब चोर अस्पताल चले गए और इन्होंने सोच लिया कि अब वो कभी वापस नहीं आएंगे। लेकिन वो गलती पर थे। एक रात इनके घर की खिड़की खुली हुई थी। hajam ki bivi बातें करने की आवाज़ सुनकर जाग गई। इसने चोरों की आवाज़ पहचान ली। वो थोड़ा घबराई, लेकिन इसने इरादा किया कि बग़ैर कोशिश के हार नहीं माननी चाहिए। इसने शोहर का तेज़ उस्तरा हाथ में पकड़ लिया और खिड़की की एक तरफ अंधेरे में छुपकर खड़ी हो गई। जिसे ही एक चोर ने खिड़की से झांका, इसने बड़ी सफाई से चोर की नाक काट ली। तेरा सत्यानाश। इस चोर ने फौरन वापस लौटा और दूसरों को बताया कि किसी तेज चीज से मेरी नाक कट गई है। दूसरे ने कहा, तुम सबको जगा दोगे, बाहर आ जाओ। इसने कहा, मेरी नाक से खून आ रहा है। दूसरे ने कहा, तुमने शायद शटर से अपनी नाक टकरा ली होगी, बाहर आ जाओ, मैं जाता हूँ। लेकिन इस बेचारे की भी नाक कट गई। वो बाहर आकर बोला, दोस्तों, यकीनन अंदर कोई तेज धार चीज मौजूद है। तीसरे ने कहा, शायद बांस का कोई टुकड़ा होगा, अब मैं जाता हूँ। इसी तरह चौथे, पांचवें, छठे और इनका भी यही हाल हुआ। आखिर में सरदार की बारी आई। वो तेज तराज और चालाक आदमी था। इसने कहा, एक को तो सही सलामत रहना चाहिए ताकि तुम्हारे जख्मों की दवा भी की जा सके। आओ अब घर चलते हैं। इनके जाने के बाद hajam ki bivi ने चिराग जलाया और सब नाकों को एक जगह जमा करके संदूक में रख दिया। अब इससे पहले कि चोरों के जख्म भरते गर्मियां शुरू हो चुकी थी। हजाम और इसकी बीवी को घर में गर्मी लगती थी, इसलिए उन्होंने चारपाइयां घर से बाहर बिछाईं।